अस्सलाम वालेकुम वेलकम है आप सभी के इस नई वीडियो में। तो जैसा सभी को पता है कि बीएससी नर्सिंग पैरामेडिकल और टेक्नोलॉजी कोर्सेज का जो सेशन 2022 था, वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। फ़र्स्ट राउंड भी ख़त्म हो गया। सेकंड राउंड भी यहाँ पे ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है। सिलेक्शन लिस्ट भी उसकी दो दिन पहले आ चुकी है। एडमिशन प्रोसेस आपकी जो है वो थर्टी फ़र्स्ट ऑफ़ जनवरी तक जो है वो ख़त्म हो जाएगी। इस बीच यहाँ पे बात आ जाती है आपकी थर्ड राउंड की, जो आपको पता है कि थर्ड राउंड नहीं होने वाला है। दैट मीन्स कि 2022 का जो सेशन है वो कंप्लीट यहाँ पे हो चुका है। अब फरवरी से आपकी क्लासेस वगैरह लग जाएँगे। तो बात यहाँ पे आ जाती है 2023 सेशन के, जो इस साल ट्वेल्थ में कैंडिडेट्स हैं, जिनको JKBOPEE का 2023 सेशन में देना है। और उसके साथ साथ जिन्होंने जो है वो पिछले साल जिनका मतलब एडमिशन नहीं हुआ या सिलेक्शन नहीं हुआ, अब नेक्स्ट सेशन की तैयारी कर रहे हैं। तो इस वीडियो में हम एग्ज़ाम की डेट्स के बारे में बात करेंगे, सिलेबस वगैरह की बात करेंगे, पेपर पैटर्न वगैरह सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरा 2023 का हम ओवरव्यू देख लेंगे इस वीडियो में। वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना। और हमने टेलीग्राम ग्रुप बना है, उसमें आप ज़रूर ज्वाइन हो जाना, वहाँ पे आपको सारे JKBOPEE के अपडेट्स जो है वो टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, पहले आपको मैं एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, आपको पता है कि मार्च सेशन है तो एग्जाम्स आपको मार्च अप्रैल में होने वाले हैं, ठीक। उसके बाद चालीस दिन बाद रिजल्ट आ जाता है, अप्रैल मतलब मई तक रिजल्ट आपका आ जाएगा। तो JKBOPEE के जो फॉर्म्स लगेंगे, एग्जाम आपका जो होगा वो लगभग जुलाई, जून जुलाई तक आपका एग्जाम होगा या अगस्त तक आपका जो है वो इसमें एग्जाम होगा। मान के चलिए, ये टेंटेटिव मैं आपको बता रहा हूँ, अगस्त तक आपका जो है वो इस साल का एग्जाम होने वाला। अभी आपके पास पाँच छः महीने हैं, तो जिन कैंडिडेट्स को अपीयर होना है वो आज से ही अपनी तैयारी को जो है वो स्टार्ट कर लो, अपनी तैयारी आज से ही प्रिपरेशन स्टार्ट कर लो। तो सिलेबस क्या कुछ रहता है वो मैं आपको थोड़ा सा अगर बताऊँ, सिलेबस आपका पूरा अलेवंथ और ट्वेल्थ का रहने वाला है। अलेवंथ और ट्वेल्थ फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आप पूरी की पूरी पढ़ लीजिए। इस बीच यहाँ पे अब ये बात भी आ जाती है कि बुक्स वगैरह कौन सी पढ़ें, मतलब कौन सी बुक्स अच्छी यहाँ पे रहेंगी। देखिए, बुक्स वगैरह आप जो है वो एनसीईआरटी की बुक्स पढ़िए अच्छी तरह से, पूरी जो मतलब जितना भी सिलेबस फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का वो यहाँ पे आप पढ़ लीजिए। अब इस बीच यहाँ पे कोई ऐसे कुछ ऐसे कैंडिडेट्स हैं, मतलब एनसीईआरटी की बुक्स जिनके पास है नहीं, मतलब या जो खरीद नहीं सकते हैं, होते हैं मतलब गरीब वगैरह स्टूडेंट जो, तो वो टेंशन बिल्कुल भी मत लो। मैं आपको जो है वो एनसीईआरटी की बुक्स जो है वो पीडीएफ फॉर्मेट में और उसके साथ साथ प्रीवियस ईयर के पेपर्स वो सारे के सारे मैं आपको फ्री में प्रोवाइड कर लूँगा। अब जस्ट आप दो तीन दिन का टाइम मुझे दे दीजिए, मेरे पास ऑलरेडी अवेलेबल हैं बुक्स भी पेपर्स भी, लेकिन मुझे वो साइट पे अपलोड करने पड़ेंगे। लेकिन साइट में थोड़ा सा एरर चल रहा है, उस पर थोड़ा सा काम चल रहा है। दो तीन दिनों में अगर वो ठीक हो गया तो मैं साइट पे अपलोड करके वीडियो के जरिए आपको इन्फॉर्म कर लूँगा। अगर नहीं हुआ तो मैं डायरेक्टली उनके पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप में भेजूंगा। जैसे पिछले साल भी मैंने एनसीईआरटी की बुक्स जो है वो फ्री में स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करी थी, तो इस साल भी इंशाल्लाह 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 इस साल भी जो है वो मैं फ्री में आपको एनसीईआरटी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और उसके साथ साथ जिनको इंजीनियरिंग करनी है JKBOPEE के थ्रू बीटेक, उनको मैथ भी जो है वो अलेवन ट्वेल्थ का लगता है, वो भी मैं आपको फ्री में प्रोवाइड कर लूँगा। मैथ्स भी, फिजिक्स भी, केमिस्ट्री भी, बायोलॉजी भी।
दोनों अलेवंथ और ट्वेल्थ एनसीईआरटी की बुक्स में आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में जो है वो प्रोवाइड कर लूँगा। उसके साथ साथ पेपर उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस के पेपर्स भी आपको मैं जो है वो फ्री में प्रोवाइड कर लूँगा पीडीएफ उनके। बीस, इक्कीस, बाईस के पेपर जो है वो तीन सालों के पेपर में आपको प्रोवाइड कर लूँगा ताकि उससे आपको जो है वो थोड़ा सा वो आपको पेपर का पैटर्न वगैरह पता चले। जस्ट मुझे दो चार दिनों का टाइम दे दो, साइट पर थोड़ा सा काम चल रहा है क्योंकि देखो अगर मैं टेलीग्राम ग्रुप में भेजूंगा जो मतलब कल या परसों में वीडियो डालूंगा, फिर जो उस उन दो तीन दिनों में देखेंगे उनको तो बुक्स वगैरह ईजिली टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, लेकिन जो छः महीने, सात महीने या साल दो साल बाद वो वीडियो देखेंगे, क्या पता फिर टेलीग्राम ग्रुप डिलीट हुआ होगा या कुछ और हुआ होगा, तो उनको वहाँ पे फिर जो है वो स्टडी मटेरियल वगैरह नहीं मिलेगा। इसलिए अगर मैं साइट पे अपलोड करूँगा तो ईजिली कोई दस साल के बाद भी देख लेगा तो उसको जो है वो वहाँ से ईजिली मटेरियल फ्री में मिल जाएगी। तभी मैंने थोड़ा सा डिले किया, वरना मैंने जो है वो बुक्स वगैरह आपको दस दिन पहले ही दी होती जब पता चला कि थर्ड राउंड होने वाला है नहीं। इसलिए आप दो चार दिनों का मुझे टाइम दे दो, मैं आपको एनसीईआरटी की बुक्स जो है वो फ्री में प्रोवाइड कर लूँगा, पेपर्स भी प्रोवाइड कर लूँगा, और उसके साथ साथ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स आपने कौन से कौन कौन से स्टडी करने हैं उसके बारे में भी हम बात करेंगे अगले वीडियोज़ में। बस थोड़ा सा आप जो है वो पेशेंस रख लो एक दो दिन, क्योंकि अभी जो है वो इनका चल रहा है, मतलब थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी तक अभी एडमिशन प्रोसेस चल रही है, तो उनका भी देखना होता है फ़ी वगैरह डॉक्यूमेंट्स वगैरह के, तो उसको भी देखना होता है। तो ये जब कंप्लीट हो जाएगा तो कल परसों तक मैं आपको जो है वो इंपॉर्टेंट स्कोरिंग चैप्टर्स के बारे में वीडियो डालूंगा, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट हैं जिनको आप पहली प्रेफरेंस पे कवर करने हैं, जिनसे आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस यहाँ पे आ जाते हैं। तो पेपर का पैटर्न मैं यहाँ पे अगर आपको थोड़ा सा बताऊंगा तो देखिए पेपर का पैटर्न जो है वो नॉर्मल आ जाता है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आपको आ जाते हैं, कोई हाई लेवल का उतना होता नहीं है। अगर आप एनसीईआरटी बुक्स अच्छी तरह से पढ़ के जाओगे तो ईजिली आप जो है आपकी सिलेक्शन अच्छे खासे स्कोर से आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। अब कितना स्कोर आपको जो है वो सही रहेगा, देखिए अगर आप चाहते हो गवर्नमेंट कॉलेज, अगर आप चाहते हो कि मतलब हर स्टूडेंट की प्रेफरेंस होती है गवर्नमेंट कॉलेज, अगर आप कश्मीर में चाहते हो गवर्नमेंट कॉलेज जैसे जीएमसी अनंतनाग है, जीएमसी श्रीनगर है, सिक्किम है, जीएमसी बारामूला है, तो इन कॉलेजेस में जैसे सिक्किम सोरा है, जीएमसी श्रीनगर और जीएमसी बारामूला है, इन बारामूला और बारामूला का छोड़ दीजिए, जीएमसी श्रीनगर और हमारा स्किमस सोरा की जो मदर मेहरबान वाली ब्रांच है, इनमें आपको 80 के प्लस टारगेट आपको रख लेना है। सिक्किमज या सिक्किमज में तो 80 के प्लस क्या, सिक्किमज में आपको 90 के प्लस टारगेट रखना पड़ेगा, और जीएमसी बारामूला में आपको सॉरी बारामूला नहीं, जीएमसी श्रीनगर में आपको 80 के प्लस टारगेट रखना पड़ेगा, और उसके साथ साथ जीएमसी बारामूला और जीएमसी अनंतनाग में आपको जो है वो 70 के प्लस टारगेट रखना पड़ेगा, तब जाके आपकी इन कॉलेजेस में सिलेक्शन हो जाएगी। और इनमें जब आपकी सिलेक्शन हो जाएगी तो इनमें आ, मतलब अच्छा रहता है, अच्छे कॉलेज हैं, टॉप कॉलेज, काफ़ी कुछ सीखने को आपको वहाँ पे मिल जाएगा। बाकी जो कैंडिडेट इस साल ट्वेल्थ में है वो टेंशन बिल्कुल भी मतलब अभी आप फिलहाल अपने एग्जाम की तैयारी कर लो, जो आपकी मार्च में एग्जाम होंगे अच्छी तरह से पूरा अलेवंथ और मतलब ट्वेल्थ में अगर आप हैं तो अच्छी तरह से ट्वेल्थ का जो सिलेबस है उसको कवर कर लो। आपका जो है अभी आपके पास फरवरी का महीना है और मार्च का महीना, दो महीने यहाँ पे अभी आपके पास है, तो ट्वेल्थ का कम से कम फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी आप बिल्कुल अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लो। जब आपका एग्जाम हो जाएगा तो उसके बाद आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ट्वेल्थ का सिलेबस ऑलरेडी ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका होगा। फिर उसके बाद आपको रहा रहेगा सिर्फ और सिर्फ अलेवंथ का, वो आप एक दो महीने में कंप्लीट कर लोगे तो अच्छी तरह से आप जो है वो अच्छा खासा स्कोर वहाँ पे कर सकते हो।
तो बाकी इसमें कुछ खास होता नहीं है, फॉर्म वगैरह आपके निकल जाएंगे। फॉर्म वगैरह आपके जो है वो जून जुलाई तक अगर आपके निकले फॉर्म तो जून जुलाई तक आपके फॉर्म निकल जाएंगे और अगस्त तक आपका एग्जाम होगा। उसके बाद कुछ डेज़ में आपका यहाँ पे रिजल्ट वगैरह भी आ जाता है। तो चलिए वीडियो को यहीं पे ख़त्म कर लेंगे। कोई और कन्फ्यूजन डाउट होगा आप comment सेक्शन में बता सकते हैं।